नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel Lawdiscussion में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे बिहार प्रीवियस ईयर के लॉ पेपर को। इसके पिछले पार्ट में भी मैंने बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस किया, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन ए, परंपराएं निश्चित और स्पष्ट होती हैं। ऑप्शन बी, परंपराएं अलिखित होती हैं। ऑप्शन सी, परंपराएं न्यायालय द्वारा लागू नहीं की जाती हैं। ऑप्शन डी, परंपराओं का जन्म संयोगवश होता है। तो इसका राइट आंसर है, मतलब कथन गलत है, ऑप्शन ए, परंपराएं निश्चित और स्पष्ट होती हैं, जबकि परंपराएं निश्चित और अस्पष्ट नहीं होती हैं। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, निम्नलिखित में से कौन से ब्रिटिश संविधान का या फिर के प्रमुख स्रोत हैं? ऑप्शन एक न्यायिक निर्णय, ऑप्शन बी परंपराएं, ऑप्शन सी टीकाएं, ऑप्शन डी सामान्य विधि। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, ब्रिटिश संविधान का प्रमुख स्रोत परंपराएं हैं। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, ब्रिटिश संविधान की शब्दावली में अनेक सूक्ष्म भेद हैं, लेकिन इनमें से कोई भी इतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना कि सम्राट और राजमुकुट का भेद है। उपरोक्त कथन किसका है? मतलब जो किसका कथन है जी, जो इन्होंने ब्रिटिश संविधान की शब्दावली में अनेक सूक्ष्म भेद हैं, लेकिन इनमें से कोई भी इतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना कि सम्राट और राज्य मुकुट का भेद है। तो option A Herm Finer, option B Munro, option C Aga, option D Gladstone. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी ग्लैडस्टोन। यह कथन ग्लैडस्टोन का है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन, ब्रिटिश संसद के दोनों सदन हैं। ऑप्शन ए सीनेट एवं House of Lords, option B House of Common एवं Diet, option C House of Commons एवं Senate, option D House of Commons एवं लॉर्ड ऑफ हाउस। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, ब्रिटिश संसद के दोनों सदन हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स हैं। क्वेश्चन नंबर अस्सी, इंग्लैंड के संवैधानिक इतिहास में राजा द्वारा वीटो पावर का आखिरी बार प्रयोग कब किया गया था? ऑप्शन ए सत्रह सौ सात में, ऑप्शन बी अठारह सौ बत्तीस में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ ग्यारह में, ऑप्शन डी उन्नीस सौ उनचास में। तो इंग्लैंड में संवैधानिक इतिहास में राजा द्वारा वीटो का प्रयोग आखिरी बार सत्रह सौ सात में किया गया था। राइट आंसर है ए। क्वेश्चन नंबर इक्यासी, इंग्लैंड में सरकार को कहा जाता है? ऑप्शन ए राजा की सरकार, ऑप्शन बी जनता की सरकार, ऑप्शन सी संवैधानिक करार, ऑप्शन डी संसद की सरकार। तो इंग्लैंड में राजा को राजा की, इंग्लैंड में सरकार को कहा जाता है राजा की सरकार। राइट आंसर है ऑप्शन ए।
क्वेश्चन नंबर 82, ब्रिटिश मंत्रिमंडल की जननी है। Option A Privy Council, option B House of Lords, option C House of Commons, option D संसद। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। तो ब्रिटिश मंत्रिमंडल की जननी संसद है। क्वेश्चन नंबर 83, मंत्रिमंडल एक सूर्य पिंड है जिसके चारों ओर अन्य पिंड घूमते हैं और यह ऐसा कब्जा है जो कार्य के लिए सम्राट लॉर्ड सभा द्वारा कॉमन सभा को मिलाता है। Option A Laval, option B Marriott, option C Munro, option D Gladstone. तो राइट आंसर है ऑप्शन डी ग्लैडस्टोन ने इस कथन को कहा था। क्वेश्चन नंबर 84, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए धन विधेयक सबसे पहले हाउस ऑफ लॉर्ड में प्रस्तुत किया गया था। Option B House of Lord धन विधेयक को एक महीने से अधिक नहीं रोक सकती। Option C House of Commons का स्पीकर निर्णय करता है कि कौन सा विधेयक धन विधेयक है। Option D House of Lords सर्वोच्च अपीली न्यायालय है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए धन विधेयक सबसे पहले हाउस ऑफ लॉर्ड्स में प्रस्तुत किया जाता है, यह कथन सही नहीं है। ब्रिटेन में यह परंपरा है कि ऑप्शन ए प्रधानमंत्री लॉर्ड सभा का सदस्य हो सकता है, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री का कॉमन सभा का सद-, सभा का सदस्य ही होगा, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री सम्राट की संसद का व्यक्ति होगा, ऑप्शन डी प्रधानमंत्री प्रिवी परिषद का सदस्य हो सकता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी प्रधानमंत्री कॉमन सभा का, का भी सदस्य होगा। क्वेश्चन नंबर 86, ब्रिटिश संविधान में सबसे शीर्ष न्यायालय कहलाता है। ऑप्शन ए सर्वोच्च न्यायालय, option B Privy Council, option C उच्च न्यायालय, option D House of Lord. तो शीर्ष न्यायालय कहलाता है House of Lord. Right answer है option D. Question number 87, delegated non posted delegata का अर्थ है। ऑप्शन ए एक प्रत्यायुक्त आगे फिर शक्तियों का प्रत्यायोजन नहीं कर सकता। ऑप्शन बी प्रत्यायोजित विधान वैध है। ऑप्शन सी एक प्रत्यायुक्त आगे फिर शक्तियों का प्रयोजन नहीं कर सकता। ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो डेलीगेट्स नॉन पोस्टेड डेलीगेटा का अर्थ होता है एक प्रत्यायुक्त आगे फिर शक्तियों का प्रत्यायोजन नहीं कर सकता।
Question number 88, martial law लागू होने पर ऑप्शन ए नागरिकों के मूल मुख्य अधिकारों को निलंबित किया जाता है, ऑप्शन बी संसद को भंग किया जाता है, ऑप्शन सी नागरिक सरकार को निलंबित किया जाता है, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है नागरिकों के मूल अधिकारों को निलंबित किया जाता है मार्शल लॉ लागू होने पर। क्वेश्चन नंबर 89, ब्रिटेन में छाया मंत्रिमंडल इनमें से कौन बनाता है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी सम्राट, ऑप्शन सी विरोधी पार्टी का नेता, ऑप्शन डी लॉर्ड चांसलर। तो ब्रिटेन में मंत्रिमंडल इनमें से विरोधी पार्टी का नेता बनाता है, right answer C. Question number 90, विधि शासन को इंग्लैंड में इनमें से किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? Option A Jennings, option B Blackstone, option C professor Dicey, option D Sidney Lowe. इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी प्रोफेसर डाइसी ने विधि शासन को इंग्लैंड में इनमें से प्रस्तुत किया गया था, प्रोफेसर डाइसी ने किया था। क्वेश्चन नंबर 91, बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका का अर्थ है? ऑप्शन ए किसी अवैध रूप से बंदी बनाए गए व्यक्ति को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करना, ऑप्शन बी मनुष्य के अधिकारों के उल्लंघन को रोकना, ऑप्शन सी किसी भी व्यक्ति के मानव गरिमा का आदर करना, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण का अर्थ होता है किसी व्यक्ति को अवैध रूप से बंदी बनाए गए व्यक्ति को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करना। राइट आंसर है option A. Question number 92, Hindu विधि के अंतर्गत विवाह एक ऑप्शन ए संस्कार है, ऑप्शन बी संविदा है, ऑप्शन सी दोनों मतलब संस्कार और संविदा दोनों, ऑप्शन डी न तो संविदा है न ही संस्कार। इसका राइट आंसर है हिंदू विवाह एक संस्कार है, right answer A. Question number 93, Hindu विवाह संबंधी विधि को संहिताबद्ध किया गया है। ऑप्शन ए हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अंतर्गत, ऑप्शन बी हिंदू दत्तक एवं भरण पोषण अधिनियम 1956 के अंतर्गत, ऑप्शन सी बाल विवाह निरोधक अधिनियम 1929 के अंतर्गत, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अंतर्गत हिंदू विवाह संबंधी विधि को संहिताबद्ध किया गया है। क्वेश्चन नंबर 94, यदि एक हिंदू विवाह के पक्षकार आपस में एक दूसरे से सपिंडज हैं तो वह विवाह है। ऑप्शन ए मान्य, ऑप्शन बी शून्य करणी, ऑप्शन सी शून्य, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। अगर हिंदू विवाह के जो दोनों पक्षकार होते हैं अगर एक दूसरे के आपस में सपिंडज होते हैं तो वो विवाह शून्य होता है। ये धारा पाँच के पाँच में बताया गया है। का राइट आंसर है सी।
क्वेश्चन नंबर 95, एक हिंदू निर्वसीयत मर जाता है और अपने पीछे दो पुत्र एवं पुत्री को विधवा छोड़कर उसकी संपत्ति न्यायगत होगी। ऑप्शन ए केवल विधवा को, ऑप्शन बी केवल पुत्र और पुत्रों और पुत्री को, ऑप्शन सी केवल पुत्रों को, ऑप्शन डी पुत्रों, पुत्री और विधवा सभी को। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी पुत्र, पुत्री और विधवा सभी को। क्वेश्चन नंबर 96, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 की धारा 30 के अंतर्गत एक हिंदू मिताक्षरा सहदायिकी संपत्ति में अपना हित बयान कर सकता है। ऑप्शन ए बिक्री द्वारा, ऑप्शन बी दान द्वारा, ऑप्शन सी वसीयत द्वारा, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 की धारा 30 के अंतर्गत एक हिंदू मिताक्षरा सहदायिकी संपत्ति में अपना हित बयान कर सकता है वसीयत द्वारा। राइट आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर 97, एक व्यक्ति किसी संपत्ति को उत्तराधिकारी में प्राप्त करने से किसी बीमारी, अंगहीनता या अंग वक्रता के आधार पर अयोग्य नहीं होगा, उपबंध किया गया है। ऑप्शन ए हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 की धारा 28 के अंतर्गत, ऑप्शन बी हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा उनतालीस के अंतर्गत, ऑप्शन सी हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956 की धारा 30 के अंतर्गत। तो यह प्रावधान किया गया धारा 28 के अंतर्गत। राइट आंसर है option A. Question number 98, Hindu विवाह अधिनियम 1955 के निम्नलिखित में से कौन सी धारा के अंतर्गत पति और पत्नी अपनी आपसी सहमति से तलाक के लिए याचिका दायर कर सकते हैं? तो ऑप्शन ए धारा 10, ऑप्शन बी धारा 11, ऑप्शन सी धारा 9, ऑप्शन डी धारा 13 ख। तो राइट आंसर है ऑप्शन डी 13 ख के अंतर्गत म्यूचुअल कंसेंट से डाइवोर्स लिया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 99, आपसी सहमति द्वारा तलाक का सिद्धांत हिंदू विवाह अधिनियम के 1955 में समाविष्ट किया गया था। ऑप्शन ए 1956 में, ऑप्शन बी 1961 में, ऑप्शन बी 1976 में, ऑप्शन सी उन्नीस, ऑप्शन डी उन्नीस सौ उन्यासी में। तो राइट आंसर है ऑप्शन सी 1976 में आपसी सहमति द्वारा तलाक का सिद्धांत हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में समाविष्ट किया गया था। क्वेश्चन नंबर 100, हिंदू दत्तक एवं भरण पोषण अधिनियम 1956 के अंतर्गत निम्न में से कौन गोद लेने के लिए अधिकृत नहीं है? ऑप्शन ए एक अविवाहिता व्यक्ति, ऑप्शन बी एक तलाकशुदा पत्नी, ऑप्शन सी पति पत्नी की सहमति से, ऑप्शन डी पति बिना पत्नी की सहमति से। राइट आंसर है ऑप्शन डी पति बिना पत्नी की सहमति से गोद लेने के लिए अधिकृत नहीं है। अगर आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहेंगी। Thank you so much. अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।